तो आज हम देखने वाल एक कोश्चन जिसमें बोला गया है क्योंकि हमको पता है जब कोई एसीड होता है तो वो लिटमस पेपर का कलर चेंज कर देता है पर यहाँ कोश्चन बोल रहा है कि ऐसा क्यों होता है कि जो ड्राइ एसील सूखी एसील गयस है वो कलर चेंज नहीं कर पाती है एक ड्राइ लिटमस पेपर का चलिए आंसर देखते है तो यह एक प्रापरटी हमने डिफरेंस में देखे थे कि जब भी हम किसी एसीड को वाटर में डिसॉल करते हैं घोलते हैं तो उसको वाटर में डिसॉल करने पर ही उसमें जो एसील में जो हाइड्रोजन आयन्स हैं वो सेपेट होते हैं पर क्योंकि यहां पर जो करेघी जब वो एसीड के जैसे काम नहीं करेगी तो वो और ट्राय लिफमस पेपर का कलर चेंज कैसे करेगी तो वही लिखा है कि the separation of hydrogen ions from HCl molecules cannot occur तो यह नहीं हो सकता है क्योंकि वहाँ पे water जो है वो oxygen से नहीं है Hence इसलिए dry HCl has no hydrogen ions तो इसलिए जो HCl gas जो है उसके पास hydrogen ions नहीं है Therefore dry HCl gas does not change the color of dry atmosfeper because it has no hydrogen ions in it तो इसलिए HCl gas जो है वो dry litmusfeper का color change नहीं कर पाती है क्योंकि उसके पास hydrogen ions ही नहीं है और hydrogen ions नहीं है तो किसी भी तरही किसे उसका color change नहीं कर पाएगी क्योंकि जो litmusfeper होता है उसका color change करने की capability होती है वो होती है hydrogen ion के पास Okay students I hope clear हो गया होगा अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला तो प्लीज हमारी चनल को subscribe कीजिए और वीडियो को like जरूर करें आज के लिए इतना ही thank you